नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अजवाइन के पानी के फायदे और नुकसान के बारे में तो दोस्तों हर कोई अजवाइन के पानी के बारे में नहीं जानता है लेकिन आपने अजवाइन के बारे में तो जरूर सुना होगा अजवाइन विशेश रूपशे भारत में एक प्रसिद्ध मसाला है जिसमें की मजबूत सुगंद, काटेदार पतियां और तेज मसालेदार स्वाध होता है जिस प्रकार से अजवाइन हमारे लिए फायदे मंद होती है उसी तरह से अजवाइन का पानी भी लाबकारी होता है तो इस वीडियो में आपको अजवाइन के पानी के लाब के बारे में विस्तार से हम आपको बताएंगे दोस्तों अजवाइन के बीजों में कई आवश्य खनीज और विटामिन होते हैं और इसमें कुछ प्रोटीन वसा और कार्बोहाइडरिट भी होते हैं अजवाइन के बीज से प्राप्त मुख्य उत्पाद इसका तेल होता और अगर आप वजन कम करने की कोशिश कर रहे हैं तो ऐसे में अजवाइन के पानी का उप्योग करें इससे मोटा पक कम होने में सकती है और इसकी अलावा अजवाइन के पानी के नियमित सेवन से पत्री की समस्या भी दूर होती है दोस्तों बात की जाए इसके लाबों की या इसके फायदों की तो सबसे बेला फायदा है कि आपके पाचन को स्वस्त रखता है अजवाइन जो है वो पाचन को स्वस्त र रिलीस करने में मदद करता है जिससे कि पाचन प्रक्रिया में तेजी आती है साथी साथ ये वेट लोज के लिए भी फाइदेमंद होता है यदि आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो आपको हर सुबह एक कब अजवाइन का पानी पीना चाहिए यहां आपके मेटबॉलिज अजवाइन के सेवन की सलाथ दी जाती है अकसर गरभा अवस्था में कब्ज या फिर प्रेगनेंसी में गैस बनने जैसी पेट से संबंदित समस्याएं हो सकती है अजवाइन का पानी पीने से इन लक्षणों को दूर करने में मदद मिलती है और प्रेगनेंसी के दोरान महि में इसका सेवन करना चाहिए साथी साथ इसके फायदे किड्नी के लिए भी होते हैं पत्री का दर्द बहुत तिवर होता है और अगर इसका तुरंत इलाज नहीं किया जाए तो यहां आपके लिए गंबिर हो सकता है पत्री के अधिकांस मामले अनुचीत पाचन और कुछ पा पानी पीने से जो है अस्थमा से भी राहत मिल सकती है भारती मसालों के बारे में सबसे बड़ी बात यह है कि एक दुसरे के साथ एक सयोजन में इस्तमाल करने से और भी फायदेमंद हो जाते हैं अजवाइन के गर्म और सुख दायक गुणों के कारण अजवाइन का पानी भी स्वसन समस्याओं के इलाज के लिए उपयोग किया जाता है अस्तमा के लक्षणों से छुटकारा पाने के लिए आप गर्म या फिर गुन गुना अजवाइन का पानी पी सकते हैं और इसको और असरदार बनाने के लिए आप इसे गुड के साथ मिला कर भी सेवन कर सकते है साथी साथ ये दातों को भी स्वस्त रखता है अपने मूँ को स्वस्त रखने के लिए अप माउथ वोश के विकल्प के रूप में अजवाइन के पानी का उपयोग कर सकते हैं अब अजवाइन का पानी वाला माउथ वोश बनाने के लिए लौंग के तेल अजवाइन के बी साथि साथ इसका पाने पी पीने के लाप तवचा के लिए होते हैं आंत्रिक रुप से उप्योग किये जाने के अलावा यह तवचा की कई समस्यां के लिए बाहरी उपचार के रूपमे भी उप्योग किया जा सकता है और इस उद्देश्य के लिए आम तोर पर PC हुई अजवाइन को थोड़े से पानी के साथ मिक्स करने की सला दी जाती है ताकि इससे गाड़ा पेश्ट तयार किया जा सके अजवाइन का पेश्ट फोड़े मुहासे या फिर एक्जीमा के कारण त्वचा पर खुजली और सूजन को कम करने के लिए विशेश रूप से उपयोगी होता है साथी साथ दोस्तो अजवाइन का पानी जो ही ये पिरियर्स के लिए भी फायदेमंद होता है आज कल हरबल चाय कई रूप में आती है ये महिलाओं में मासिक दर्मचकरों को नियंतरित करने के लिए सबसे लोग प्रिय पारम परिक उप्चारों में उपयोग किया जाता है सबाग्य से अजवाइन का पानी भी मासिक दर्मचकरों को नियंतरित करने के लिए उप्योग किया जा सकता है और इसके लिए आपको रात में मिट्टी के बरतन में अजवाइन के बीजों को पानी में बिगोना है और इसके बाद सुबह इस पाने का सेवन करना है और साथी किलônø 오ेलिक दर्थ की इलाच के लिए आप मालिश करने से पहले प्रभाविक शित्र में अजवाइन का पानी लगाएव नियमित की से दोहराएव अब में दोष्तों जानेНगे कि अजवाइन के पानी के नुकसान होते हैं अचएक पानी समस्यां को ठीक करने अजवाइन का सेवन करती है उन्हें सावधान रहना चाहिए क्योंकि बहुत अधिक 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 मात्रा में सेवन करना हानिकारक हो सकता है यह हर्दे दर में वृद्धी कर सकती है जिससे की पैल्पेटेशन होता है और इसे ब्लड प्रेशर भी बढ़ता है और इसल यह समस्याओं को और भी बढ़ा सकता है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको मेरी यह वीडियो और जानकर यह अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्खुल भी ना भूले और अगर आप हमारी चैनल पर नए है तो चैनल को कर ले सबस्क्राइब और बैल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर ले ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पिले आपको मिल सके थेंक्स फ़र यो टाइम